फ्रेंड्स सब्सक्राइब करें सुनाली ज्रेसिपीज चैनल को और बेल आइकन को हिट करें यहां से सलेक्ट करें और इससे आप मेरी लेटेस्ट रेसिपीज और किचिन टिप्स के वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ सुनाली एंड वेलकम टू सुनाली ज्रेसिपीज चैनल फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे सभी को पसंद आने वाला सूखा आम का अचार इसे बनाना बहुत ही आसान है और यह कम तेल में बनाया जाता है और आप इसे सालों तक स्टोर करके रख सकते ह और इसे खा सकते हैं यह बहुत ही जादा टेस्टी लगता है तो इस रेसिपी को जरूर ट्राय कीजेगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो नए-नी रेसिपी और किचिन टिप्स दे यह सालों तक खराब नहीं होता है तो इन अमियों को मैंने अच्छे से वाश कर लिया था उसके बाद इसे मैंने धूप में लग दिया था तो इसका जो मॉइस्चर है वो बिलकुल खटम हो गया है इसमें बिलकुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए अब हम इसे काट ले तो यह मैंने सारी अम्या काटकर तयार कर ली हैं। गुठली मैंने सबकी अलग कर दीvidaए अब मैं इसमें डाल रही हूँ हलदी पाउडर यहाँ पर मैंने अ passado के बिलए को फॉन हलदी पाउडर डाल दिया यह और मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टेबिल स्पून नमक अब ये बाउल हमारा छोटा है तो मैं इसे एक प्लेट में ट्रांसफर्ट कर रही हूँ जिससे हम इसे असानी से मिक्स कर पाएं अब हाथ साफ करके आप सारे टुकड़ों को बहुत ही अच्छे से मसाले के साथ मिक्स कर लीजे सारे टुकड़ों पे अच्छे से नमक और हल्दी कोट हो जाने चाहिए हाथों को एकदम साफ करके आपको ये काम करना है और एकदम सूखे हाथ होने चाहिए आपके इस तरीके से मैं प्लेट को थोड़ा सा हिला कर मिक्स कर रही हूँ जिससे सभी टुकड़ों पे अच्छे से मसाला कोट हो जाए और अब मैंने इसे वापस बावल में ट्रांसफर कर दिया है क्योंकि कांच के बर्तन में अचार जल्दी खराब नहीं होता है तो आपको अचार बनाने के लिए एकदम सूखे साफ बर्तन का य तोड़ दीजे और बीच पीच में आप इसे इस तरीके से हिला दीजे ऊपर नीचे कर दीजे जिससे जो भी इसके जूस रिलीज होंगे नमक से उससे सभी आम के टुकड़े अच्छे से गल जाएंगे तो इसे हिलाना जरूरी है आपको इसको 24 घंटे के लिए ऐसे ही रख अगर आपके घर में धूप नहीं आती है तो आप इसे राद पर के लिए और एक पूरे दिन के लिए ऐसे ही ढखकर छोड़ दीजे यानि पूरे 24 घंटे के लिए इसे ढखकर छोड़ दीजे तो सारा जूस इसमें से रिलीस हो जाएगा फिर हम इन आम के टुकड़ों को अ अच्छे से गल जाएं अब मैं एक छलनी की मदद से चान रही हूं जिससे इसका जो सारा जूस निकला है वो अलग हो जाए तो यह मैंने आम के टुकड़ों को एक प्लेट पे निकाल लिया है अगर आप ज़्यादा कॉंटिटी में बना रहे हैं तो आप किसी सूती कपड़े पे इसे फैला सकते हैं फिर दूप में इसे सुखा सकते हैं और यह जो हमारा नमक खलदी का जूस निकला था आम के टुक अब हम इन दोनों प्लेटों को दूप में रख देंगे और जब तक यह आगे पीछे से अच्छे से सूखना जाएं सारे टुकड़े तब तक हमें इन्हें दूप सुखाना हैं अगर आपके घर में दूप नहीं आती आप इसे पंके की हवा में भी सुखा सकते हैं लेकिन थोड़ी दूप दिखाना इसे जरूरी होता है उतना ही अच्छार आपका जादा दिनों तक टिकता है तो मैंने इसे 5-6 दिन तक अच्छे से सुखा लिया था आप देख सकते हैं किस तरह से सारे आम के पीसे अच्छे से सूख चुके हैं अब मैं इसे एकी प्लेट में ट् सौफ तो यहां पर मैंने 2 टेबिल स्पून सौफ ली है इसे मैं एक मिनट के लिए हलका सा रोस्ट कर रही हूं जिससे की इसमें से जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर होगा वो खतम हो जाएगा तो ज्यादा आपको रोस्ट नहीं करना है सिर्फ कुछ सेकंड्स के लिए ही इ अगर आपके गर में धूप आती है तो आप धूप में भी रख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक blender jar लिया है इसमें हम अपने मेथी दाने, सौफ और राई को डाल देंगे और इसे हम दरदरा पीस लेंगे तो इसमें मैं थोड़ा सा नमक भी डाल रही हूँ वन टेबल स्पून मैंने इसमें नमक डाल दिया है यहाँ पर मैंने सेम पैन में ठोड़ा सा तेल गरम करने के लिए रख दिया है दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर सरसो का तेल लिया है इसे हम अच्छे से गरम कर लेंगे और तेल के गरम होते ही हम इसमें डालेंगे ठोड़ी सी हिंग तो यहाँ पर मैं half teaspoon हींग डाल रही हूँ तो यह अच्छे से गरम हो गया है तेल अब हम गैस को बन कर देंगे यहाँ पर मैंने एक बड़ा बाउल ले लिया है इसमें हम अपने मसाले में लाएंगे सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर हींग के अपने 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 तुकडे और इसे बहुत ऑछी से मिक्स कर देंगे बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे सारे टुकडों में ये जो मसाला है वो अच्छे से कोट हो जाए इसमें हम तेल बहुत कम डालते हैं हम इसमें इतना तेल डालते हैं जितना कि ये टुकडे इसके एब्सॉप कर लें एक्स्ट्रा तेल नहीं डालते हैं और यह अचार बहुत दिनों तक चलता है, सालों तक चलता है, और बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है, अब जितना इसे रखेंगे, जितना पुराना यह अचार होगा, उतना ही ज़्यादा टेस्टी होता है, तो अभी मैं इसमें डाल रही हूँ, थोड़ा सा नमक, और इसे में यह वाला अचार डाल दूँगी यह मैंने अचार को इसमें डाल दिया है अब हम इसे बंद करके साफ सूखी जगे पर रख देंगे और बीच बीच में इसे धूप दिखाते रहेंगे तो आपका 6-7 दिन में यह अचार फूरी तरीके से खाने लाइक हो जाएगा और सारे पीसे अच्छे से गल गए हैं आम के और इस अचार में तेल का कम यूज होता है और यह अचार सालों तक खराब नहीं होता है बस आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है जिस भी बटन का आप यूज करें अचार बनाने में वो एकदम साफ और सूखा हुआ हो और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे और अपने फ्रेंस और फैमली के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा अगर आपने अभी तक हमारा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे दिये रेड बटन पे क्लिक करें और सब्सक्राइब कर लिजे साथ में बेल बटन को प्रेस कर दीजेगा जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे तो फ्रेंस जल्दी ही मिलती हूँ आपसे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए स्ट